कई वर्षों से उबड़ खाबड़ गड्ढे युक्त गली में रहने के बाद अब मारुति स्टेट फेज टू की गली की हालत काफी सुधरने लगी है। इस जगह की सड़क भी कॉलोनी विकसित होने पर बनी थी, लेकिन तीन दशक से यहाँ की सड़क नहीं बनी। अब इस गली में काम तेजी के साथ हो रहा है। लोगों को उम्मीद है कि जल्द ही ये सड़क बनेगी।
मारुति स्टेट के पास फेस वन कॉलोनी में हूँ, जिसका Sea News ने कई बार प्रमुखता के साथ प्रसारण किया था। यहाँ पर सड़क नहीं बन रही है, ये मुश्किल से ज़्यादा से ज़्यादा जो यहाँ पर 100 मीटर की सड़क बननी है और 30 से 25 मीटर करीब ये 30 से 25 फुट करीब ये चौड़ी होगी सड़क ये। आज देखते हैं क्या हालात हैं इसके। आप ये तस्वीर देख रहे हैं, आज यहाँ पर ये बताया जा रहा है कि यहाँ पर अभी काम चल रहा है, अभी नाली का काम यहाँ पर दिखाई दिया है कि यहाँ पर नाली का काम हुआ है और नाली के काम के साथ साथ आपको दिखाएंगे तो ये गंगा जल के जो ये पाइप है, आप ये गंगा जल भी देख रहे हैं, इनका गंगा जल भी इनके यहाँ आ चुका है, गंगा जल की पाइप भी हो गई है और संभवतः यहाँ पर ग्रीन गैस की अभी मुझे लाइन नहीं दिखाई दे रही कहीं, ग्रीन गैस की ये लाइन आ रही, मुझे बता रहे हैं कि ये देख रहे हैं आप जो आप ऑरेंज कलर की जो पाइप है ये ये शायद ग्रीन गैस की है ये, और ग्रीन गैस भी यहाँ पर आ रही है, यानी कि सीवर और गंगा जल, ग्रीन गैस, तीनों चीज़ें यहाँ पर कंप्लीट हो चुकी हैं और अब ये पूरी तरह से काम ज़ोर शोर से यहाँ पर हो रहा है। तो ये लगभग 50 से 60 मीटर की सड़क होगी, बहुत ज़्यादा अगर होगी तो। इसकी खुदाई इस समय चालू है, पहले नाली बनेगी, ग्रीन गैस आएगी और यहाँ पर सीवर डल चुकी पहले से ही। और ये ग्रीन गैस आप देख रहे हैं गड्ढे में, ये पाइप वो ऑरेंज कलर की यहाँ पर दिखाई दे रही है, ये ग्रीन गैस की लाइन जा रही है। गंगा जल पहले से लग चुका है और यहाँ पर मजदूर लगातार काम कर रहे हैं। आप देखें थोड़ा सा आगे की तरफ तो तेज़ी के साथ काम हो रहा है। सबसे पहले नाली साफ़ सफाई की व्यवस्था देखी जा रही है, उसके बाद जो है कई सालों के बाद शायद इस कॉलोनी का नंबर आया है। पच्चीस तीस पच्चीस तीस साल हो गए कॉलोनी को मुझे लग रहा है। और यहाँ पर कॉलोनी के लोग नारकीय जीवन जीने के लिए मजबूर थे। यही वजह है कि यहाँ पर लोगों ने, तमाम लोगों ने अपना मकान भी बेच दिया था पहले। ये सूचना मिली थी कई बार जो है कि लोग यहाँ पर पलायन कर गए क्योंकि बच्चे यहाँ खेल नहीं पाते थे, उनके ऐसे ही हालत थी उस समय भी जब ये खुदाई यहाँ पर नहीं हुई थी। लेकिन अब यहाँ के हालात सुधरने वाले हैं। अब लोगों के यहाँ पर रहने में भी अच्छा लगेगा कि लोग यहाँ पर रहने लगेंगे और कोई उनको दिक्कत नहीं होगी। ये कुछ यहाँ पर हैं लोग, इनसे ज़रा जानते हैं हम कि ये सड़क की क्या हालत है और अब क्या होने वाला है यहाँ पर। आ, कौन सी कॉलोनी है आपकी? आगे आइए, कौन सी कॉलोनी है आपकी ये?
मारुति स्टेट फेस वन।
अच्छा, तो अभी यहाँ तो सड़क काफ़ी सालों से नहीं बनी थी।
नहीं, बीस
सी न्यूज़ Sea News ने कई बार इसका मुद्दा उठाया, तीन चार साल से लगातार उठा रहा है। अब क्या पोजीशन है इस समय कॉलोनी की?
जी, सड़क तो यहाँ बीसों सालों से नहीं बनी थी, ऐसा लगता था किसी नरक में रह रहे हैं। हमेशा बारिश में इतना सारा पानी भर जाता था, निकल नहीं पाते थे। बट अब थोड़ा फिर से पता नहीं क्या परिवर्तन आया सरकारी द्वारा में, क्या है कि अब यहाँ दोबारा सड़क बन रही है। अच्छी बात है, बन जाए तभी हम लोग थोड़ा शांति की सांस लेंगे, पता लगे फिर बीच में काम अधूरा छोड़ दिया। बस ये है कि और दस पंद्रह दिन देखते हैं, उसके बाद बन जाएगा तो बीस साल का तो एक बहुत बड़ा चेंज आएगा यहाँ पे। मेरा नाम शिवम है।
जी, तो ये कहना है कि इनके खैर ज़्यादा दिन नहीं हुआ, मुझे लगता है आए हुए काफ़ी कम समय हुआ होगा आए हुए यहाँ पर।
हाँ।
और आप आगे आइए थोड़ा सा, तो ये देखिए एक और है यहाँ पर, इनसे बात करते हैं। क्या पोजीशन है अब इस कॉलोनी की? कई बार SeaNews ने प्रमुखता के साथ इसका मुद्दा उठाया, मामला उठाया था।
हुँ। कई बार अ, मतलब SeaNews वाले आए थे और कवरेज भी किया था, लेकिन अब जाके वो हमारा स्टार्ट हुआ है, नाली भी बन रही है, सीवर भी अब ठीक हुआ है। अब रोड भी हमें लगता है कि ये बहुत जल्दी ही बन जाएगी, ताकि बच्चों को भी आराम हो जाएगा, ना वो खेल सकते हैं, ना साइकिलिंग कर सकते हैं। बहुत ही हम लोग को दिक्कतों का सामना होता था और बारिश होती थी तो सारा पानी यहाँ वाटर लॉगिंग भी होता था, तो अब मुझे लगता है कि अब काफ़ी अच्छा हो जाएगा रोड बनने के बाद। जी, मैं स्वाति।
तो अब, अब यानी कि उम्मीद की जा रही है कि अच्छा, यहाँ पर ये बताइए कि गंगा जल, सीवर और पीएनजी की लाइन आ चुकी है यहाँ पर ग्रीन गैस की।
हाँ जी, हाँ जी, ग्रीन गैस की भी आ चुकी है और ये गंगा जल भी हमारे यहाँ अब आना स्टार्ट हो गया है और अब ये रोड का भी काम शुरू हो चुका है।
तो यहाँ के लोगों का कहना है कि गंगा जल भी आ चुका है, ग्रीन गैस भी यहाँ पर आ गई है, सीवर लाइन पहले से डल चुकी है और अगर दो लाइन अगर आनी होगी फ्यूचर में तो हो सकता है वो भी यार फिर से खुदाई चालू हो जाए, क्योंकि विभागों का कोऑर्डिनेशन एक दूसरे विभागों के साथ में नहीं है। यही वजह है कि बनती हुई सड़क को भी बाद में खोद दिया जाता है। लेकिन अब यहाँ के लोगों को बीस कम से कम तीस से पैंतीस साल बाद उम्मीद जगी है कि अब ये सड़क बनेगी। कैमरा पर्सन राहुल साथ Vinod junior, Sea News Agra.